दुख हरता और सुक करता गणपती बप्पा को अनन चतुदशी पर विदाय दी गई दस दीन से घरों में स्थापित गणपती बप्पा की अराधना पूरी होने के बाश्वधालू ने उनकी मुर्ती को जल में विसर्जित किया जिस उत्सा के साथ गणेश चतुदशी पर बप्पा को घर लाए गया ठीक उसी तरह विगनहरता गणेश भगवान को विदा किया गया साथ ही उनसे फिर अगले वर्ष आनी की प्रातना की नगर के बड़े तालाब पर बने अस्थाई विसर्जन इस्थल पर महिलाए बच्चे डोल डीज़े के साथ रंग उलाल उडायकर गणेश पतीमा लेकर विसर्जन इस्थल पंगचे जहां नगर बेशित कर्मशारी उद्वारा मुर्तियों का विसर्जन किया गया बच्चों ने नम आखों से गणेश जी को विदा किया नगर में वान डो टू डो और वान के माध्यम से भी गणेश पतीमा लेकर विसर्जन किया गया सुरक्ष विवस्था को लेकर विसर्जन इस्थल पर पोलिस के जवान तेनात रहे मनासा से बदिलाग उजर किया रिपोर्ट